देखिए भाई, अब हमने कर लिया है इससे पहले ट्रांसपोज ऑफ ए मैट्रिक्स, वो हमने कर लिया है। ट्रांसपोज में क्या करते हैं, कोई मैट्रिक्स गिवन होता है ए और हमें निकालना होता है उसका ट्रांसपोज। ए डैश लिखो या ए पावर टी लिखो या ए पावर कैपिटल टी, ये सब ट्रांसपोज के नोटेशन है, ठीक है। तो मैट्रिक्स ए से ए ट्रांसपोज कैसे निकलें, ए में क्या करो, ए के जो रोज़ हैं उनको क्या बना दो, कॉलम बना दो। पहली रो को पहला कॉलम, दूसरी रो को दूसरा कॉलम, तीसरी रो को तीसरा कॉलम। तो जो नया मैट्रिक्स बन के आएगा, बनाया किससे, ए से, तो इसी को बोलते हैं transpose of given matrix A. ये ऐसे करो, तो कोई मैट्रिक्स ए है उसमें ऐसे आप कॉलम वाइज देख लो, जो भी कॉलम है, और ट्रांसपोज में क्या करोगे, जो उसके पहला कॉलम था पहली रो में लगा दो, पहला कॉलम पहली रो, दूसरा कॉलम ये दूसरा कॉलम दूसरी रो बना दो, तीसरा कॉलम तीसरी रो, और चौथा कॉलम चौथी रो। तो ये जो मैट्रिक्स बन के तैयार होगा किससे बनाया, ए से, और ये इसको क्या बोला जाएगा, ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स ए, ठीक है। अब आपको ये लग रहा होगा, देखो ऐसा भी हो सकता है कभी-कभी बाई चांस कि आपने ए दिया था और आपने ए ट्रांसपोज निकाला, ठीक है, ये दोनों इक्वल आ भी सकते हैं और दोनों अनइक्वल भी आ सकते हैं, ठीक है। बाई चांस सोचो कि आपने ए मैट्रिक्स था और ए का ट्रांसपोज निकाला और इक्वल आ गया, ठीक है, इक्वल आ गया। आपको गिवन था ए मैट्रिक्स, ए गिवन था और आपने उसका ट्रांसपोज निकाल लिया, ठीक है, और वो ए के बराबर ही आ गया जो गिवन था। तो जो ऐसा मैट्रिक्स, जो मैट्रिक्स, वो जो मैट्रिक्स ए है, कौन सा है ये, इसकी खास बात क्या है, ये ऐसा मैट्रिक्स है जिसका ट्रांसपोज इसी के बराबर आ रहा है। तो ये जो मैट्रिक्स है इसको मैं बोलता हूँ, इसको बोलेंगे symmetric matrix. चलिए डेफिनेशन पढ़ते हैं अब। तो इसने लिखा है यहाँ पे symmetric matrix में, if the transpose of a square matrix, कोई भी हो सकता है वो, कोई भी मैट्रिक्स है, ए ही ले लेता हूँ। If the transpose of a square matrix is itself, मतलब कोई एक स्क्वायर मैट्रिक्स है और उसका ट्रांसपोज वही आ रहा है, मतलब उसका ट्रांसपोज करने के बाद वो खुद ही मैट्रिक्स आ गया, उसका ट्रांसपोज वही है, ठीक है, कोई फ़र्क ही नहीं हुआ उसमें। ऐसे तो फ़र्क हो जाता है लेकिन कुछ में होता नहीं है। ए निकाला, ए, ए, ए दिया था, ए का ट्रांसपोज वो अलग आता है, कुछ कुछ में ए का ट्रांसपोज ए के बराबर आ जाता है। वही बात कह रहा है, if the transpose of a square matrix A is itself then it is called a symmetric matrix. तो जो उस टाइप का मैट्रिक्स होगा उसको हम क्या बोलेंगे, symmetric matrix. एक ही मैट्रिक्स है यहाँ, ऐसे नहीं कि आपस में दो मैट्रिक्स हैं वो symmetric, ऐसे नहीं कह रहे, एक ही मैट्रिक्स है वो, ठीक है। मतलब ये ऐसे कह रहा है, a square matrix A is symmetric if condition क्या लगा दी, ए का ट्रांसपोज इक्वल टू ए। अगर ए का ट्रांसपोज ए के बराबर आ जाए तो जो ए मैट्रिक्स था, जो गिवन था, उसको क्या बोलोगे, symmetric. ये कंडीशन अगर फुलफिल कर रहा है, ठीक है भाई। ये तो होगी इसकी थियोरेटिकल डेफिनेशन। जैसे आ, देखो ये कोई मैं मैट्रिक्स ले लेता हूँ, जो उसने आ, ये एग्जाम्पल देखो, ये दो मैट्रिक्स बनाए हैं, एक ये और एक ये, आर symmetric matrices, मतलब अलग-अलग हैं ये। इस मैट्रिक्स को देखो, मैं चलिए मैं ऐसे लेता हूँ, ऐसे पहले एक एग्जाम्पल की तरह देखो, थियोरेटिकली आपको चेक करना है matrix given matric matrix symmetric है या नहीं। यही ले लेता हूँ, one four five one four five, दूसरा कॉलम टू टू सिक्स और तीसरा कॉलम फाइव, और तीसरा कॉलम है इसमें, तीसरा कॉलम आएगा फाइव सिक्स और माइनस थ्री, माइनस थ्री, ठीक है। और इसको क्या चेक करना है, चेक करना है कि ये symmetric है या नहीं है। थियोरेटिकल डेफिनेशन से चेक करना है symmetric है या नहीं, symmetric matrix. तो मैं क्या करता हूँ, इसका ट्रांसपोज निकालूंगा, करो ट्रांसपोज, कितना आता है। तो क्या किया, फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम में लगा दो, लगाओ वन टू फाइव, और सेकंड रो, ये सेकंड रो, सेकंड रो को सेकंड कॉलम में लगा दो। ऐसे तो करते हैं ट्रांसपोज, रोज और कॉलम को इंटरचेंज करना। फोर टू सिक्स आ गया, और थर्ड रो थर्ड कॉलम में लगा दो, तो फाइव सिक्स माइनस थ्री ये आया, ठीक है। यहाँ पर तो मुझे चेक करना था कि ये जो मैट्रिक्स ए है, मैं इसको symmetric matrix बोल सकता हूँ।
तो मैं डेफिनेशन से गया, ए का ट्रांसपोज निकाला। अब ए का ट्रांसपोज ये आया मैट्रिक्स। अब ये देखो, ये ए का ट्रांसपोज ए के बराबर आया है नहीं आया, तो बराबर तो नहीं आया है। देखो यहाँ पर ये वन है, यहाँ पर वन है, यहाँ पर टू है, यहाँ पर फोर है, बस ये अलग अलग आ रहे हैं। बराबर आने का मतलब सारे एलिमेंट, कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट इक्वल, ठीक है। तो यहाँ से क्लियर है, ए ये जो आया है वो नॉट इक्वल टू ए है, ठीक है। तो यहाँ थ्योरेटिकली ए का ट्रांसपोज वो ए के बराबर नहीं है, तो आप बोल सकते हो matrix A is not a symmetric matrix, ठीक है। चलिए, हाँ, अच्छा, अब यहाँ पे ये डेफिनेशन में, अब चलिए आगे चलते हैं। अच्छा, इसने डेफिनेशन में ना क्या बोला है, symmetric matrix के लिए जो ए है वो स्क्वायर होना ज़रूरी है। किसी कोई स्क्वायर मैट्रिक्स है, A is a square matrix, जो हाँ इसकी जो डेफिनेशन है ना symmetric होने के लिए, वो स्क्वायर मैट्रिक्स से ही लिंक है, वो स्क्वायर मैट्रिक्स होना चाहिए, उसको चेक करते हैं। कोई स्क्वायर मैट्रिक्स है तो वो symmetric हो भी सकता है, नहीं भी। तो अगर स्क्वायर नहीं है क्या तब ये सेटिस्फाई नहीं होगा? देखो स्क्वायर नहीं होगा, मान लो ए का ऑर्डर, ए का ऑर्डर है, ऑर्डर ले लो उसका, स्क्वायर नहीं लेता मैं, टू बाई थ्री ले लेता हूँ, ठीक है। तो भाई ए डैश जो उसका ट्रांसपोज आएगा उसका ऑर्डर आएगा थ्री बाई टू। तो फिर तो ये डेफिनेशन अगर इसको डिफाइन करते कि एक ऐसा बी मैट्रिक्स हो, तो अगर वो स्क्वायर नहीं है, ठीक है, स्क्वायर नहीं है, जैसे टू बाई थ्री ऑर्डर का लिया ना ए, तो ए का ट्रांसपोज थ्री बाई टू, तो भाई ये तो फिर कभी इक्वल आएगा ही नहीं अगर वो नॉन स्क्वायर मैट्रिक्स है। नॉन स्क्वायर के लिए भाई ए और ए का ट्रांसपोज, उसका ट्रांसपोज वो कभी इक्वल आएंगे ही नहीं, इक्वल होने का चांस है ही नहीं। और हम डिफाइन कर रहे हैं कि एक ऐसा मैट्रिक्स जिसमें ए का ट्रांसपोज उसी मैट्रिक्स के बराबर आ जाए, ए के बराबर ही आ जाए, तो इसमें तो चांस बनेगा नहीं। तो ये कब बन सकता है, जब मैट्रिक्स आपका कैसा हो बच्चे, स्क्वायर मैट्रिक्स, वहीं पर चांस है कि उसका ट्रांसपोज ए के बराबर आ जाए, ठीक है। ये तो बात होगी कि ये जो डेफिनेशन है ये स्क्वायर मैट्रिक्स से रिलेटेड है, स्क्वायर मैट्रिक्स में ही ऐसा पॉसिबल है, ये हमने देख लिया है। चलिए चलिए मैं एक और एग्जांपल ले लेता हूँ, फिर आगे इसकी डेफिनेशन को आगे देखेंगे। जैसे मैं कोई मैट्रिक्स ले रहा हूँ, आपको थियोरेटिकली इसको देखना है, अभी मेरे पास का और भी तरीके हैं चेक करने के, वो आ, आपको आ, आगे पता लगेंगे अभी। तो मैंने ये लिखा one two zero three four five three four five. आपको चेक करके बताना है ये जो मैट्रिक्स लिखा है ये वाला ए, ये symmetric है या नहीं है।
चेक करो, कैसे चेक करोगे, क्या तरीका है अभी आपके पास कि ये symmetric है या नहीं है, इसका आंसर करने का। तो आप क्या चेक करोगे, डेफिनेशन से इसका ट्रांसपोज लोगे। क्या लोगे, इसका ट्रांसपोज, ये लिया ट्रांसपोज, इसका ट्रांसपोज एक matrix आएगा, उस matrix को निकालो आप पहले, तो ट्रांसपोज निकाल लो, ए का ट्रांसपोज करके एक matrix आया। आ, पहली रो को पहले कॉलम में लगाओ, करो उसको जल्दी से, तो ये आ गया वन थ्री फोर। दूसरी रो को दूसरे कॉलम में लगा दो, तो दूसरे कॉलम में लगाओ थ्री टू फाइव, और तीसरी रो तीसरे कॉलम में लगा दो। ये हो गया इसका ट्रांसपोज ए का फोर फाइव ज़ीरो। ठीक है, अब ध्यान से देखो कि ये जो यहाँ पर ए गिवन था और मुझे पूछा गया था symmetric है या नहीं, तो उसके लिए मैंने ए ट्रांसपोज निकाला, ए ट्रांसपोज ये matrix आया। अब मुझे चेक करना है ये ए के बराबर आया या नहीं आया, बात यहाँ पर है। तो ये मेरा ए था और चेक करके देख लो भाई, ये तो ए के बराबर आ गया, ये वन वन, इसमें भी कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट सब सेम आ रहे हैं, देख लो ये वाला matrix और ये बराबर आया है, ठीक है, और सारे एलिमेंट सेम है, एग्जैक्टली सेम आया है। तो भाई यहाँ पर ये ए के बराबर आ गया। ठीक है, आपको ये भी पता है कि हर बार वो ए के बराबर आए, पिछली बार तो नहीं आया था, इस बार आ गया। ठीक है, तो यहाँ पर क्लियर है कि ए डैश, ए का ट्रांसपोज ए के बराबर है। तो जो ये matrix ए है, जो ये कंडीशन, इस टाइप की कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है, करता है, तो मैं ए को बोल सकता हूँ ए is a, क्योंकि कंडीशन सेटिस्फाई है, ए का ट्रांसपोज ए के बराबर है, तो ए को क्या बोलूँगा, A is a symmetric matrix. ये तो तरीका हो गया किसी matrix को आप symmetric चेक कर सकते हो थियोरेटिकली। अब मैं किसी matrix को बिना ट्रांसपोज निकाले डायरेक्ट उस matrix को देखते ही बता सकता हूँ। कहने का मतलब है ये matrix था और मैं ये कुछ नहीं निकालूंगा, सिर्फ अंदर एलिमेंट की पोजीशन देखूंगा और कुछ चेक करूंगा और उसको लिख दूंगा हाँ ये symmetric है या symmetric नहीं है। कैसे, अब चलते हैं हम नेक्स्ट पार्ट पर। चलिए अब मैं एक छोटा सा पॉइंट लिख देता हूँ, एक पेज ऐड करते हैं पहले इसमें। ठीक है, अब देखिए एक सेकंड रुको, ये पेज कहाँ पर ऐड हुआ भाई हमारा, हाँ ठीक है, यहाँ पर पेज ऐड करेंगे, इसको आगे ले जाओ। हम्म, अब देखिए, अब देखिए यहाँ पर आ गए थे हम।
मैं कोई एक matrix लेता हूँ, स्क्वायर matrix ए लिया, ए कोई matrix है, तो ये है, मैं ए वन वन ऐसे लिखता हूँ उसको, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, three two, three three. ठीक है, अब मैं इसका ट्रांसपोज भी निकाल लेता हूँ, ए डैश, दोनों चीज़ें लिख लेता हूँ। ए matrix लिया, उसका ट्रांसपोज, ट्रांसपोज लिख दो, फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम रखो, तो यहाँ पर आ गया ए वन वन, यहाँ पर A one two first row first column में लगा दूँ। ठीक है, अब सेकंड रो सेकंड कॉलम में लगा दूँ, A two one, A two two, A two three, फिर थर्ड रो थर्ड कॉलम में लगा दूँ, A three one, A three two, A three three. ये इसका ट्रांसपोज है। अच्छा, इसमें करना क्या है, मैं क्या करूँगा, मुझे एक, अ, जो इसके ए, मैं क्या करूँगा यहाँ पर कि अगर ए का ट्रांसपोज, ए अगर symmetric matrix है, कैसा matrix है, symmetric, तो लिख देते हैं if A is a symmetric matrix. तो अभी हमने कंडीशन बोली कि A transpose equal to A का ट्रांसपोज ए के बराबर ही होगा। तो मैं कंडीशन निकाल रहा हूँ कि अगर symmetric matrix है, ए का ट्रांसपोज ए के बराबर होगा, मैं ए का ट्रांसपोज बच्चे ए के बराबर करूँगा और उसके जो एलिमेंट्स हैं उनमें कनेक्शन ढूंढ रहा हूँ कि symmetric matrix के अंदर जो एलिमेंट्स हैं उनमें क्या कनेक्शन आता है। तो करो, इसको इसके बराबर करो, यहाँ पर आ गया ना ये वाला, ये वाला इसके बराबर करो, ये ए ट्रांसपोज करके देखो, ऊपर से उठाओ A one one, A two one, A three one, A transpose है ये वाला, A one two, A two two, A three two, A one three, A two three, A three three, ये ए ट्रांसपोज और उधर ए के बराबर करके देखो, ए अपना था A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three, ये था। तो हुआ क्या, देखो अब अगर एक, एक किसी matrix का ट्रांसपोज उसके बराबर है, मतलब matrix symmetric है, तो उसके एलिमेंट्स में क्या रिलेशन होता है। तो यहाँ से एक रिलेशन आ रहा है, A one one equal to A one one आ रहा है, ठीक है, मतलब ऐसे ऐसे आ रहा है A one one equal to A one one, ठीक है। देखो पहले लिखते जाओ A two one, A two one, A two one, क्योंकि ये अगर ये इसके बराबर है उसके बाद लिख रहा हूँ equating corresponding elements, A two one equal to A one two होता है। किसकी बात, किसमें होता है ऐसे, ये कंडीशन जो लिख रहे हैं किसमें होगी, अगर matrix symmetric है, ठीक है, ऐसे नहीं किसी में भी हो जाए। A one two equal to A two one होती है। और ए आगे बढ़ो, A three one equal to A one three, A three one equal to होता है ए वन थ्री, या A one three equal to A three one. आगे A one two equal to A two one, A one two equal to A two one होगा। और आगे और कंडीशन लिखो, A two two, A two two equal to A two two, यहाँ से तो कुछ ठीक है तो चलो ए टू टू लिखते जाओ, आगे बढ़ो, A three two equal to A two three, A three two equal to A two three, मतलब या A two three equal to A three two. Next A one three equal to A three one, A one three equal to A three one, या A two, and A two three equal to A three two, A two three equal to A three two, और last A three three equal to A three three, A three three equal to A three three, ठीक है। ये कंडीशन आती है उस matrix में। Matrix ए है, मतलब ये matrix ए ऐसे था, ठीक है, ये इसकी पोजीशनिंग थी, थ्री बाई थ्री का था, यहाँ पे डायगोनल एलिमेंट आएँगे, और ये कह रहा है ये पोजीशन थी ए वन वन, ठीक है, ये डायगोनल में ए टू टू, ये ए थ्री थ्री। ये कह रहा है देखो ध्यान से, A one one equal to A one one, जो ए वन वन पोजीशन है उससे तो कुछ निकला नहीं, यहाँ से तो कुछ निकल के नहीं आया। और A two two equal to A two two, ये पोजीशन भी ए टू टू है, इस पर कुछ स्पेशल क्या होगा, कुछ भी हो सकता है। A three three equal to A three three, यहाँ से कुछ खास नहीं मिला। अब यहाँ से देखो A two one equal to A one two, मतलब ए, ए ये, ये क्या लिखा, A two one equal to A one two, हाँ ये ए वन टू है, इसको दोबारा कंडीशन देखो ना ध्यान से, A two one equal to A one two, हाँ ए वन टू लिखो उसको, ए वन टू, हाँ ठीक है। अब देखो यहाँ पर A two one equal to A one two, A one two position कहाँ होती है, ये रही ए वन टू पोजीशन, और ये जो पोजीशन है ये किसके बराबर होनी चाहिए, ए टू वन के, इस पोजीशन के बराबर, ठीक है। ये पोजीशन आपस में बराबर होनी चाहिए, ये लिखा है ना ऊपर, ये कह रहा है ये पोजीशन आपस में बराबर, A one two equal to A two one. अब आगे बढ़ो, आगे इसने लिखा है A three one equal to A one three, ये matrix ए की बात चल रही है, ए की है सारे एलिमेंट, ये symmetric अगर होगा तो ऐसा होगा कुछ उसमें। ए वन थ्री ये रही पोजीशन बच्चे, ए वन थ्री यहाँ पे, ये ए वन थ्री पोजीशन है, और ये ए थ्री वन के बराबर, ए थ्री वन ये रहा यहाँ पर, इसके बराबर होनी चाहिए, ठीक है। आगे A one two equal to A two one, ये तो हो ही गया। चलिए और कंडीशन क्या बनी, A three two equal to A two three, A three two equal to A two three, A two three position बच्चे ये होती है टू थ्री, और ये ए थ्री टू के इक्वल, ए थ्री टू ये पोजीशन होती है, ठीक है, ये बराबर होनी चाहिए। और A, A one three equal to A three one, ये तो पिछली ही है, कोई नई चीज़ नहीं है। और A two three equal to A three two, ठीक है, ठीक है, एक ही बात है। तो A two three equal to A three two बोलो या A three two equal to A two three बोलो, ये बस ये है सिमेट्री, ये है सिमेट्री। इसको ध्यान से देखो, ये पोजीशन, ये पोजीशन, ये किसकी पोजीशन थी यहाँ पर, ये पोजीशन किसकी थी, A one two, A two one, ये आपस में बराबर होने चाहिए बस। ये सिमेट्री देखो, ये ए वन थ्री पोजीशन और ये ए थ्री वन पोजीशन, ये आपस में कैसी होनी चाहिए, बराबर। ये element A one, A one, A one three पर जो है उतना ही एलिमेंट ए थ्री वन पर होना चाहिए। अब ये ए टू थ्री पोजीशन है और ए थ्री टू पोजीशन के बराबर होनी चाहिए। ये सिमेट्री है। symmetric matrix में आपको क्या देखनी पड़ेगी, सिमेट्री। ये आपका डायगोनल है, मेन डायगोनल, इस डायगोनल के अबाउट matrix सिमेट्रिकल दिखेगा। डायगोनल में कुछ भी हो सकता है, डायगोनल में कुछ खास मतलब ऐसा रिलेशन नहीं आया, डायगोनल में कुछ भी हो। symmetric matrix की कंडीशन क्या है, symmetric matrix ऐसा स्क्वायर मैट्रिक्स जिसके डायगोनल में कुछ भी हो लेकिन वो डायगोनल के अबाउट सिमेट्रिकल हो, मतलब डायगोनल के अबाउट उसको रिफ्लेक्शन हो। मतलब देखो रिफ्लेक्शन का मतलब है इस पोजीशन का रिफ्लेक्शन, देखो रिफ्लेक्शन का मतलब है A one, A one three का रिफ्लेक्शन है ए थ्री वन, और ए वन टू का रिफ्लेक्शन ए टू वन होता है, ठीक है। इसके अबाउट रिफ्लेक्शन ले लो ना, डायगोनल के अबाउट रिफ्लेक्शन का मतलब है ए वन टू का रिफ्लेक्शन ए टू वन और ए वन थ्री का रिफ्लेक्शन ए थ्री वन होता है और ए टू थ्री का रिफ्लेक्शन ए थ्री टू होता है। ये एलिमेंट सिमेट्रिकल मतलब बराबर होने चाहिए, ठीक है, यही सिमेट्री है, डायगोनल के अबाउट सिमेट्री दिखे, ठीक है। Same element A, A one two A two one के बराबर, A one three A three one के बराबर, A two three A three two के, तो मैं डायरेक्ट बोल सकता हूँ मैट्रिक्स कैसा है बच्चे, symmetric matrix होता है, ठीक है। चलिए इसी को मैं डेफिनेशन में लिख सकता हूँ, ऐसे भी लिख सकता हूँ मैं इसको। आ, इसमें क्या होता है, स्क्वायर मैट्रिसेस में ऐसे भी बोल सकते हैं, इसमें ऐसे भी बोल सकते हैं। चलिए यहीं पे लिख देते हैं, आ, ए स्क्वायर matrix ए, ऐसे कोई स्क्वायर मैट्रिक्स है, ऐसे डिनोट किया, एन ऑर्डर का ले लो, is symmetric ऐसे भी लिखा जाता है। If, condition क्या होगी, इफ अगर A J I equal to A I J, उसके एलिमेंट्स में ये रिलेशन होना चाहिए, उस मैट्रिक्स के जो एलिमेंट्स हैं उनमें आपस में ऐसा कनेक्शन होना चाहिए, for all I and J, ठीक है। ये बोल रहा है A J I equal to A I J, यही तो बोल रहा है, यही तो है। A J I equal to A I J का मतलब क्या है, ए आई, ये ऐसे बोलो A I J equal to A J I, इसका मतलब है A one two, A one two, अगर मैं बोलूँ ए वन टू किसके बराबर, A I J equal to A J I A two one के, ठीक है, यही तो है, A one two equal to A two one के बराबर होना चाहिए, ठीक है, symmetric के लिए। और कंडीशन ए वन थ्री, इसके उल्टा, आई उल्टा करो, ए थ्री वन के बराबर, बच्चे यहाँ पर होता है ए वन थ्री और ये ए थ्री वन के बराबर होना चाहिए, ठीक है, ठीक है, यही बात कह, यही कह रहा है कि डायगोनल के अबाउट जो एलिमेंट्स हैं, ठीक है, उसमें सिमेट्री होनी चाहिए। तो और ए अगर टू ए टू वन है तो वो ए वन टू के बराबर, A three one A one three के बराबर, A two three A three two के बराबर, इन्हीं की बात चल रही है, डायगोनल एलिमेंट की बात चल रही है, ये इसके बराबर, ये इसके बराबर और ये एलिमेंट इसके बराबर, ठीक है। ऐसे भी लिखा जाता है A J I equal to A I J या A I J equal to A J I, ये भी डेफिनेशन है स्क्वायर मैट्रिक्स की, ठीक है, स्क्वायर, अ, उसकी symmetric matrix की, ठीक है। चलिए, और जैसे ऐसे भी देख सकते हैं, चलिए अब एग्जांपल देखते हैं, मैं डायरेक्ट चेक करूंगा symmetric matrix है या नहीं। तो एक पेज ऐड करते हैं यहाँ पर। हम्म, अब देखिए हम्म देखो भाई, अब जैसे एग्जाम्पल देखो, आपको कोई मैट्रिक्स दिया है, आप डायरेक्ट देखते ही बता सकते हो symmetric है या नहीं। ऐसे लिखा है, थ्री बाई थ्री का ले लेते हैं, टू थ्री फोर और three five seven four seven zero. क्या बोलोगे, symmetric है या नहीं? ए इज symmetric और नॉट? तो आप क्या देखो, डायगोनल को देखो, ये रहा डायगोनल, इसमें तो कुछ भी हो, डायगोनल के अबाउट symmetric, ये एलिमेंट ए वन टू, ये ए वन टू पोजीशन है बच्चे, ए वन टू किसके बराबर देखो, ए टू वन की सिमेट्री देखनी चाहिए, ठीक है, सिमेट्रिकली प्लेस्ड एलिमेंट्स बराबर होने चाहिए। देखो ये ए कौन सा है, ए वन थ्री, ये कौन सा एलिमेंट है, ए वन थ्री, ये ए थ्री वन के बराबर, ये देखो बराबर है ना, हाँ, डायगोनल से उधर, डायगोनल से इधर। और ए, ये कौन सा एलिमेंट है, A two three, A three two के बराबर है। ये सिमेट्री देखो बस, और डायगोनल में कुछ भी हो तो मैं क्या बोल सकता हूँ उस मैट्रिक्स को डायरेक्टली कि ये मैट्रिक्स कैसा होगा, symmetric, symmetric है, ठीक है बच्चे। ऐसा ही बस इससे मिलती जुलती डेफिनेशन है, 99% सेम डेफिनेशन skew symmetric में है, थोड़ा सा चेंज करेंगे। और ऐसे मैंने लिख दिया three zero nine, nine zero three और नाइन ज़ीरो ज़ीरो। अब मैं बोलूँ कि ये symmetric है या नहीं बताना है, तो डायगोनल पे फोकस करो, डायगोनल में तो कुछ भी हो। अब ये पोजीशन देखो, ए वन टू और ये ए टू वन बराबर नहीं है ना ये पोजीशन, तो ये symmetric नहीं है, आगे चेक करने की ज़रूरत नहीं है, मैंने देखते ही बता दिया ये, ठीक है, not symmetric, ठीक है। मैंने देखते ही अंदर एलिमेंट, मुझे अब symmetric के लिए मुझे क्या पता लग गया कि उसके जो एलिमेंट्स है किस पोजीशन पे कैसे एलिमेंट होते हैं, ठीक है, सिमेट्री देखनी होती है। तो अब ये निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ी ना कि ए ट्रांसपोज निकालो फिर चेक करो ए के बराबर, तो ये थियोटिकल मेथड है और ये हम डायरेक्ट देख सकते हैं क्योंकि हमने इंटरनल बिहेवियर देख लिया symmetric matrix में कैसे होता है। चलिए ये हो गया symmetric, ठीक है। आगे तो इसमें कुछ और नहीं लिखा है, यही लिखा है। ये पॉइंट क्या लिखा है, first point, if A A I J is symmetric matrix then, ये कह रहा है अगर कोई मैट्रिक्स symmetric है तो उसमें ए आई जे एथ एलिमेंट जे आई एथ एलिमेंट के बराबर रहेगा, ठीक है, सही कह रहा है। आपको अगर ऐसा लग रहा हो कि डायगोनल में देख लो, डायगोनल में देख लो, देखो ए ए आई जे एथ एलिमेंट यहाँ पर देखिए, हम्म, हाँ, symmetric के लिए क्या बोला था मैंने अभी कि कोई matrix है अगर symmetric है तो आई जेथ पोजीशन पे जो एलिमेंट है और जे I th position पर एलिमेंट सेम होना चाहिए symmetric matrix के लिए, ठीक है। मतलब ये एलिमेंट यहां से देख लो ना, नीचे आ जाओ। आप ऐसे सोच रहे हो कि चलो ठीक है A one two A two one बराबर A one three A three one बराबर ए वन वन किसके बराबर, ए वन वन का उल्टा भी ए वन वन ही है, ठीक है, तो वो पोजीशन सेम ही रहती है, ठीक है, डायगोनल कैसे भी हो सकते हैं, ठीक है। चलिए अब ये, अ, ये, ये, ये तो हो ही गया था part, part A I J symmetric matrix सिर्फ A I J equal to A J I, ये बराबर होते हैं, ठीक है, for all I J. Hmm, symmetric matrix की बात कर रहे हैं। और ये कुछ नहीं लिखा, ये डायगोनल है, डायगोनल में कुछ भी हो सकता है, ये कुछ भी लिखा है उसने। और ये ए वन टू ये पोजीशन ये टू वन के बराबर की है, ये इसके बराबर की है, ये इसके बराबर की है। चलिए छोड़ो उसको, तो ये तो हो ही गया है, चेक कर सकते हैं। अब बात आती है हमारी दूसरी डेफिनेशन, बच्चे वो क्या है, skew symmetric matrix. इसको भी देख लो, ये भी बड़ी आसान सी है, ये जल्दी हो जाएगी। अब skew symmetric, इसमें क्या होता है, कोई matrix है ए और वो ऐसा है कि उसका आपने ट्रांसपोज किया और वो ए के बराबर आ गया तो symmetric बोलेंगे ए को, अगर ए का ट्रांसपोज ए के बराबर। सोचो अगर ए का ट्रांसपोज माइनस ए के बराबर आ जाए तो माइनस ए के बराबर अगर आता है ए का ट्रांसपोज माइनस ए, तो ए को बोलते हैं, किसको बोलेंगे, ए matrix, जिसका ट्रांसपोज माइनस ए के बराबर है, उसके नेगेटिव के बराबर है, तो ए को बोलेंगे skew symmetric matrix, ठीक है बच्चे। और ऐसा भी हो सकता है कि किसी का आपने ट्रांसपोज किया तो वो भाई ना तो ए के बराबर हो और ए का ट्रांसपोज ना माइनस ए के बराबर हो, तो वो हो गया नाइदर symmetric. तो ए को क्या बोला जाता है, neither symmetric nor skew symmetric. चलिए डेफिनेशन पढ़ो अब। If the transpose of a square matrix is, किसी स्क्वायर matrix का transpose is negative of itself, जो वो खुद matrix है अपने के नेगेटिव के बराबर आ जाए, ठीक है, मतलब कहने का मतलब है, तो उसको हम क्या बोलेंगे, symmetric, skew symmetric matrix. That is a square matrix A is skew symmetric. और उसने लिखा है ये मेन कंडीशन है, if A transpose equal to minus A, ठीक है। चेक कर लेते हैं इसमें भी ए का transpose equal to minus A. पहले मैं इसको ऐसे ही चेक करूंगा, ठीक है। तो जैसे मैंने एक एग्जाम्पल लिया और ये matrix है, मैंने ऐसे लिखा, ठीक है, ऐसे लिख दिया zero one two minus one zero three minus three, ये थ्री, ये टू और ये थ्री, ये ज़ीरो, ऐसे लिख दिया। आपको क्वेश्चन क्या है अभी चेक करना है ए is skew symmetric और नॉट, इसको चेक करना है skew symmetric है या नहीं। तो कंडीशन क्या है, आपको पूछे, आपको ये पूछे symmetric है ये निकालना हो, symmetric चेक करना हो, क्या चेक करना हो symmetric, या आपको चेक करना हो कोई matrix skew symmetric, आपको एक ही काम करना पड़ेगा, आपको शुरुआत सेम करनी पड़ेगी। क्या, symmetric के लिए और skew symmetric के लिए ए को चेक करना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, ए का ट्रांसपोज थियोरेटिकली, ठीक है, मतलब अगर आप आगे जब क्वेश्चन करोगे, ठीक है, तो ये ए का ट्रांसपोज निकालना पड़ेगा अगर matrix दिया है। वैसे तो मैं इसको डायरेक्ट भी बता सकता हूँ, आगे बताएंगे। तो ए का ट्रांसपोज निकाला, अब देखते हैं ए के बराबर आता है माइनस ए के, करो पहले इसको। तो बच्चे ए का ट्रांसपोज करो, पहली रो को पहले कॉलम में लगाओ, तो ये आ गया zero one two, second row को सेकंड कॉलम में लगा दो, minus one zero minus three, और थर्ड रो को थर्ड कॉलम में लगाओ, टू थ्री ज़ीरो, ये लगा दिया। अब देखो ए का ट्रांसपोज ए के बराबर है क्या, ये चेक कर लो, कहीं ए के बराबर तो ना आ गए, चेक कर लो उसको क्या होता है, equal to A, A check करो, ये है ए, तो ए में यहाँ पर ज़ीरो ज़ीरो ये बराबर चल रहा है, वन माइनस वन नहीं बराबर नहीं है, तो ए का transpose not equal to A, not equal to A कहने का मतलब क्या हुआ, symmetric नहीं है। ऐसे नहीं बोलेंगे हम कि जो symmetric नहीं है वो skew symmetric हो गया, ऐसे भी नहीं बोल सकते आप, जो symmetric नहीं है वो skew symmetric हो गया। अगर दो ही चीज़ें होती कि symmetric या skew symmetric फिर तो बोल सकते थे, लेकिन तीन चीज़ें हैं, कोई matrix, कोई matrix symmetric हो सकता है वो skew symmetric या फिर skew symmetric हो सकता है, या फिर neither symmetric not skew symmetric. तो symmetric नहीं है, not symmetric, तो skew symmetric के लिए चेक करो ए का ट्रांसपोज माइनस ए के बराबर है क्या, तो माइनस ए माइनस ए निकाल के देखो, ए तो पता ही है आपने, ए तो दिया ही होता है, माइनस ए, तो माइनस ए का मतलब होता है जो ए matrix है उसमें माइनस से मल्टीप्लाई, माइनस बाहर है, zero one two minus one zero minus three two three zero, तो ये माइनस है ना बाहर, इसको अंदर मल्टीप्लाई करो, ये माइनस ए निकल जाएगा, तो zero minus one minus two, ठीक है, zero minus one minus two, और ये one zero three minus two minus three zero, ये आया matrix. अब चेक करो ये माइनस ए, अब चेक कर लो ए का ट्रांसपोज निकाला, ए गिवन था, और माइनस ए भी निकाला, ये दोनों बराबर आए क्या? बराबर, ये जीरो जीरो बराबर, माइनस वन बराबर, ये टू, यहाँ माइनस टू, तो भाई ये वाले दोनों बराबर नहीं है। तो यहाँ से क्या बच्चे क्या मिला कि ए का transpose is not equal to minus A, तो ये आ गया not skew symmetric, skew symmetric, ये skew symmetric भी नहीं है, ना symmetric ना skew symmetric, तो कैसा हो गया, neither symmetric and nor skew symmetric. अब चलिए सोचो, अब मैं इसमें थोड़ा सा चेंज कर रहा हूँ, ये जो ए था इसमें मैं यहाँ पर थोड़ा सा ही चेंज करूँगा, यहाँ पे माइनस लगा देता हूँ। अब देखो माइनस लगाने पर यहाँ पे माइनस लगा दिया। अब देखो ट्रांसपोज निकालो, ट्रांसपोज निकालोगे तो यहाँ पर रोज को कॉलम, तो यहाँ पर माइनस आ जाएगा बस। अब ठीक है, अभी इतना करने पर ये अभी भी ये symmetric नहीं बना, symmetric तो बना ही नहीं है। ए का ट्रांसपोज ये आया और ये ए के बराबर नहीं है अभी भी, ठीक है, symmetric तो नहीं है, इसकी symmetric चेक करो। फिर मैं माइनस ए निकालता हूँ, माइनस ए, तो माइनस से मल्टीप्लाई करो तो ऊपर पहुंच जाएगा, ये ऊपर आएगा, यहाँ पर आ जाएगा, माइनस से मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ पर zero minus one minus two, ठीक है, ऐसे आएगा ये हमारा। अच्छा यहाँ पर माइनस है ना, ये वाला बच्चे यहाँ पर ए, ये माइनस ए निकाल रहे हैं ना, माइनस ए, ए में ए पर यहाँ पर ये माइनस नहीं है, ये वाला हटाओ ध्यान से, और यहाँ पर ए में माइनस है, माइनस लगा लो यहाँ पर। अब माइनस से मल्टीप्लाई करो, बाहर माइनस है, अब माइनस ए निकाल रहा हूँ, माइनस ए रखा मैंने, ध्यान से ऊपर से ए रख लो यहाँ पे। अब माइनस से अंदर मल्टीप्लाई करूँ, ये ज़ीरो माइनस वन, ये प्लस टू हो जाएगा, प्लस टू, अंदर ये वन ज़ीरो ये आ जाएगा, आगे एलिमेंट हमारा यहाँ पर, यहाँ पर आ जाएगा वन ज़ीरो थ्री, ठीक है, और ये minus two minus three zero, ये आ गया। अब ध्यान से देख लो, ये ए का जो ट्रांसपोज है और माइनस ए के बराबर आ गया है, आ गया है, ठीक है, ऐसा ही एग्जाम्पल ऐसा ही था ये। ये देखो ए का ट्रांसपोज ये और ये वाला एलिमेंट और माइनस ए ये जो आया बराबर है, zero minus one two, zero minus one two, one zero three, one zero three, minus two minus three zero, minus two minus three zero. तो ए का transpose equal to minus A आ गया। तो आप बोल सकते हो कि जो matrix ए है, ए is a कैसा, skew symmetric, skew symmetric Matrix आ गया, ठीक है। ये मैंने थियोरेटिकली चेक किया, पूरा करके देखा। अभी मैं इसको डायरेक्ट देखूँगा, मैं देखते ही बता सकता हूँ कि कोई symmetric है या skew symmetric है। आपको दोनों आने चाहिए, क्योंकि क्वेश्चन इतना आसान तो होगा नहीं कि आपको matrix दे देगा, ये भाई ये matrix है, इसको symmetric skew symmetric check करो, वो तो मैं देखते ही बता देंगे। अभी आगे आएगा उसका मेथड जैसे ही symmetric के लिए। लेकिन थियोरेटिकली कुछ, कुछ थ्योरम्स होती हैं, ठीक है, उसमें matrix ही नहीं दिया होता है, ठीक है, सिर्फ ऐसे लिखा होगा ए matrix बी matrix, ये ऐसे matrix हैं, बताओ symmetric है skew symmetric है, थियोरेटिकली करना पड़ेगा। तो ये इक्वेशन, ये skew symmetric के लिए और symmetric के लिए A transpose equal to A, ये माइंड में होनी चाहिए आपके, ठीक है। बस अभी यहीं तक रखते हैं, symmetric और skew symmetric की डेफिनेशन हो गई। कल हम, अ, इससे जो प्रॉपर्टीज़ हैं, ठीक है, जो क्वेश्चंस हैं, कुछ रिजल्ट्स हैं, वो रिजल्ट याद नहीं रखने, आपको तरीका याद रखना है, पैटर्न कैसे चेक करना है, ठीक है, कैसे स्टार्ट करनी है, बस वो याद रखना है, वो हम कल, अ, क्लास में डिस्कस करेंगे।